C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय छह, तीन साथी, पृष्ठ संख्या चौंतीस।
मिलकर पढ़िए।
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में एक हाथी है और एक बकरी।
एक था हाथी, एक थी बकरी, दोनों साथ-साथ जंगल में जाते।
इस पृष्ठ के दूसरे चित्र में हाथी अपनी सूंड में फंसाकर एक डाल को नीचे झुकाए हुए है। बकरी उस डाल पर लगी पत्तियों को खा रही है।
हाथी डाली झुकाता और बकरी पत्ते खाती। एक दिन दोनों जंगल में गए।
पृष्ठ संख्या 35 इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। एक तालाब है। तालाब के किनारे बेर का पेड़ है, जिस पर हाथी टक्कर मार रहा है। बेर ज़मीन पर गिर रही है, जिसे बकरी खा रही है।
वहाँ एक तालाब दिखाई दिया। वहाँ एक बेर का पेड़ था। हाथी ने पेड़ हिलाया, बकरी बेर खाने लगी।
दूसरे चित्र में तालाब में एक बकरी डूब रही है, उसकी पीठ पर एक चिड़िया बैठी है।
तभी पेड़ से चिड़िया का बच्चा पानी में गिरा। बकरी उसे बचाने गई तो वह भी डूबने लगी।
पृष्ठ संख्या 36 इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में तालाब में एक हाथी है, जिसकी पीठ पर बकरी बैठी हुई है और हाथी की सूंड पर चिड़िया बैठी हुई है।
हाथी ने दोनों को बाहर निकाला। कुछ दिनों में चिड़िया का बच्चा बड़ा हो गया।
इस पृष्ठ के दूसरे चित्र में एक पेड़ है जिस पर फल लगे हुए हैं। कुछ फल ज़मीन पर रखे हुए हैं, जिन्हें बकरी और हाथी खा रहे हैं। साथ ही चिड़िया भी बैठी है।
चिड़िया पता लगाती कि कहाँ-कहाँ फल लगे हैं। तीनों वहाँ जाते और खूब फल खाते। अब तीन साथी साथ रहते।
साभार एकलव्य, पृष्ठ संख्या सैंतीस। बातचीत के लिए।
एक, तालाब के पास किसका पेड़ था?
दो। हाथी ने बेर का पेड़ क्यों हिलाया?
तीन, किसी ऐसी घटना के विषय में बताइए जब आपने किसी की सहायता की हो।
क्या होता अगर?
एक, चिड़िया का बच्चा तालाब में ना गिरता।
दो। हाथी तालाब के पास न होता। चित्र में कितने हाथी?
कहाँ छुपे हैं सारे हाथी, आओ खोजें मिलकर साथी।
इस पृष्ठ पर एक चित्र है।
जिसमें एक कमरा है। उस कमरे में एक तरफ़ झोला टंगा हुआ है, जिस पर हाथी का चित्र है। एक बेड है, जिसकी चादर पर हाथी बने हुए हैं। तकिए की खोल पर भी हाथी बना है। एक मेज पर हाथी के आकार का एक डब्बा रखा हुआ है, जिसमें कुछ कलम रखी हुई हैं। उस मेज के पीछे ही दीवार पर एक लटकन लटक रही है, जिसमें हाथी के चित्र बने हैं। एक और छोटी मेज है, जिस पर एक पौधा रखा हुआ है और वो पौधा जिस गमले में है, उस गमले पर भी हाथी का चित्र बना है। कमरे की दीवार में एक बड़ी सी खिड़की है, जिसमें से एक हाथी का सिर नज़र आ रहा है। पृष्ठ संख्या अड़तीस। पहले क्या हुआ?
कहानी में जो जो हुआ उन्हें क्रम से अंक दीजिए।
एक पेड़ पर चिड़िया बैठी हुई है। उस पेड़ के नीचे हाथी और बकरी बैठी हुई हैं।
दूसरे चित्र में हाथी अपनी सूंड की मदद से टहनी को नीचे गिरा रहा है और बकरी उस टहनी पर लगी पत्तियाँ खा रही है।
तीसरे चित्र में एक हाथी और एक बकरी चले जा रहे हैं।
चौथे चित्र में
एक पेड़ है जिसमें कुछ फल लगे हुए हैं। कुछ फल ज़मीन पर रखे हुए हैं, जिन्हें बकरी और हाथी खा रहे हैं। पास में ही चिड़िया बैठी हुई है। पाँचवें चित्र में
बकरी और चिड़िया दोनों तालाब में डूब रहे हैं। छठे चित्र में हाथी पेड़ की टहनी को नीचे झुका रहा है और बकरी उस टहनी पर लगे बेर खा रही है।
पृष्ठ संख्या उनतालीस। शब्दों का खेल।
एक, कहानी में आए तीन साथियों के नाम बताइए।
दो, अपने शिक्षक की सहायता से शब्द पढ़िए और बताइए कि इनमें कौन-कौन सी ध्वनियाँ हैं।
बकरी, चिड़िया, हाथी,
तीन, यहाँ दिए गए शब्दों में ई की मात्रा ई लगाइए और पढ़ने का प्रयास कीजिए।
बकर, रिक्त स्थान, हाथ, रिक्त स्थान, चींट, रिक्त स्थान।
चार, यहाँ दिए गए शब्दों में ई की मात्रा लगाइए और पढ़ने का प्रयास कीजिए।
रिक्त स्थान, ततली, रिक्त स्थान, गलहरी, रिक्त स्थान, मठाई,
शिक्षण संकेत, मिठाई और तीन साथी कहानी में आए शब्दों एवं अन्य शब्दों की सहायता से ब, च, थ ध्वनियों और उनकी आकृतियों की पहचान करवाएँ। मात्राएँ लिखने में बच्चों की सहायता करें। पृष्ठ संख्या 40 चित्र और बातचीत।
मछली,
शिक्षण संकेत।
बच्चों को चित्र में दी गई चीजों की पहचान करने, उनके बारे में बात करने का पर्याप्त समय एवं अवसर दें।
अंदर बाहर, छोटा बड़ा आदि पूर्व संख्या का अभ्यास कराएँ। इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें बाहर, लहर, कछुआ, कूदना, कमल, अंदर, तैरना, बाल, छोटा, बड़ा है। इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें समंदर की लहरें हैं। लहरों के अंदर और बाहर कुछ मछलियाँ हैं, कुछ बच्चे हैं। पृष्ठ संख्या 41। झटपट कहिए।
कुछ ऊँट ऊँचा, कुछ पूंछ ऊँची, कुछ ऊँचे ऊँट की पीठ ऊँची।
इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें एक ऊँट है, दो पेड़ हैं और आधा चंद्र है। साभार रिमझिम दो NCERT। आप भी अपने घर में परिवार के लोगों से ऐसी ही झटपट कविता के विषय में जानिए और मित्रों के साथ मिलकर झटपट बोलिए।
आओ कुछ बनाएँ।
अंगूठे की छाप से आप भी अपनी पसंद के चित्र बनाएँ और उनके नाम लिखिए।
इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिखाए गए हैं जिन्हें अंगूठे की छाप से बनाया गया है। वे हैं एक केकड़ा, एक मछली, एक बच्चा और एक हाथी।
पृष्ठ संख्या 42। दिए गए चित्रों को पूरा कीजिए और नाम लिखिए। इस पृष्ठ पर दिए गए पहले चित्र में नीचे कुछ पानी है और अंकों की सहायता से आपको मछली का चित्र बनाना है।
इस पृष्ठ पर दिए गए दूसरे चित्र में नीचे जमीन है और अंकों की सहायता से आपको एक गेंद बनानी है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.